हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope you all are doing very well. So आज की वीडियो का टॉपिक है कि बच्चे के गले में लूप ऑफ एम्बिलिकल कॉर्ड क्यों आ जाता है, जिसे आटे लेना भी कहते हैं। बच्चे के गले में जब एम्बिलिकल कॉर्ड का फंदा लगता है तो फिर नॉर्मल डिलीवरी की चांसेस होती है या नहीं, क्या हर केसेस में ऑपरेशन ही कराना होता है? ऐसे कई सारे क्वेश्चंस आपके तरफ से भी आते हैं। माएँ बहुत चिंतित होती हैं क्योंकि ये एक ऐसा सीरियस टॉपिक है जिसके बारे में जिसके बारे में जानकारी ही बहुत लेट मिलती है। माँ को जब स्कैन कराने जाती हैं तब पता लगता है कि उनके बच्चे ने गले में नावल फंसा लिया है। अब ऐसी समस्या से जूझने के लिए महिलाएं चिंता करने लगती हैं, उन्हें पता नहीं होता है आगे क्या करना है। नॉर्मल डिलीवरी चाहती हैं पर नॉर्मल डिलीवरी उन्हें लगता है नहीं हो पाएगी। तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरा ज़रूर देखें ताकि एक भी चीज़ आप मिस ना करें। हर एक बात छोटी से छोटी अच्छे से समझ जाएं और परेशान बिल्कुल भी ना हो। देखिए, होता ये है कि एम्बिलिकल कॉर्ड जो होता है वो बच्चे से जुड़ा हुआ एक ऐसा महत्वपूर्ण भाग होता है जो माँ से बच्चे को जोड़े रखता है पूरे नौ महीने तक। इस एम्बिलिकल कॉर्ड से बच्चे को न्यूट्रिशन की सप्लाई होती है, ऑक्सीजन की सप्लाई होती है और फूड की सप्लाई होती है। ये एक बेसिक चीज़ होता है जो बच्चे के ब्रेन के डेवलपमेंट या फिर फिजिकल डेवलपमेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इनमें से एक भी चीज़ कम होती है तो बच्चा किसी न किसी प्रॉब्लम में आ सकता है। जनरली सैंतीस परसेंट फीमेल्स को जब वो pregnant होती हैं तो सैंतीस यानी thirty seven percent of female में ये केसेस सामने आता है कि उनके बच्चे ने गले में नावल फंसा रखी है या फंसा ली है। देखिए, तीन में से एक महिला ऐसी ज़रूर होती है। ये बहुत बेसिक सा कॉमन प्रॉब्लम है, लेकिन ये क्यों होता है सबसे पहले ये जान लेते हैं। देखिए, अगर आपकी एम्बिलिकल कॉर्ड का लेंथ जो है अगर थोड़ा लंबा है, लॉन्ग है, तो ऐसी परिस्थिति पैदा हो जाती है, या फिर बच्चा काफ़ी एक्टिव है पेट के अंदर तो ऐसी परिस्थिति आ सकती है। इन दो केसेस में बच्चा जो है वो घूमता रहता है गर्भ के अंदर और गले में फिर नावल फंसा लेता है। नावल एक फंसा सकता है, यानी एक फंदा लग सकता है, दो फंदे भी लग सकते हैं, तीन भी लग सकते हैं, चार चार भी लग सकते हैं। लेकिन फिर भी आपको परेशान नहीं होना है, पैनिक नहीं होना है। उसका कारण क्या है मैं आगे आपको बताऊंगी। सारी चीज़ें साइंटिफिक बेस्ड बता रही हूँ, इसीलिए आप ध्यान से सारी बातों को समझने की कोशिश करिएगा। जब बच्चा नावल अपने गले में फंसा लेता है तब बच्चे को लेकर के क्या-क्या गंभीर समस्याएं आ सकती हैं। देखिए, ये जो नावल होता है जिसे एम्बिलिकल कॉर्ड कहते हैं, ये एक वाटर जेली से घिरा हुआ रहता है। जैसे जेली होती है, जेली को आप हाथों में लीजिए, अच्छे से दबाइए तो भी उसको कुछ होगा नहीं, वो अपने शेप में वापस आ जाता है। तो हमारे नेचर ने इतना एडवांस बॉडी के अंदर, आपके गर्भ के अंदर जब एक गर्भ की स्थापना होती है, आपके जो फीटस की है भरण पोषण के लिए अम्बिलिकल कॉर्ड बनता है, तब एक जेली, वाटर जेली भी इसके चारों तरफ, इस, इस लंबे नली के चारों तरफ लेयर होता है। इसका कारण ये होता है कि जब वो गले में बच्चे के फंसेगा तो डायरेक्टली बच्चे को हार्म नहीं पहुंचाएगा, क्योंकि वो जो जेली है प्रोटेक्ट करेगी गले में फांस लगने से, यानी फंदा लगने से टाइटली। जब भी एम्बिलिकल कॉर्ड बच्चे के गले में फंस जाती है तो शायद आपका आठवां या नौवां महीना हो सकता है ये, क्योंकि इन्हीं महीनों में ज़्यादा ये केसेस सामने आता है। इसी के साथ जब एम्बिलिकल कॉर्ड बच्चा गले में लपेट लेता है तो डॉक्टर आपको एक स्पेशल केस समझते हुए आपको मेडिकल क्लिनिकली टेस्ट के लिए ज़्यादा बुला सकते हैं, क्योंकि बच्चा अगर ये एम्बिलिकल कॉर्ड बहुत ज़्यादा गले में फंसा लेता है, टाइट हो जाता है, तो इससे दो प्रॉब्लम हो सकती है फीटस को, बेबी को। पहला कि उसका ब्रेन जो है वो डैमेज हो सकता है और दूसरे केसेस में उसकी डेथ भी हो सकती है। लेकिन इसकी परसेंटेज बहुत कम है, बहुत रेयर ही ऐसा होता है, हर केस में ऐसा नहीं होता है, वो भी मैं बताऊंगी क्यों नहीं होता है। तो इसकी जो परसेंटेज है बहुत कम है, बहुत रेयर केसेस में ऐसा होता है। जनरली जब बच्चा गले में गर्भनाल फंसाता है तो वो टाइट नहीं होता है, वो लूज ही होता है। और इस बात की जांच डॉक्टर आपको बार-बार चेकअप के दौरान बुलाकर कर सकते हैं। एक नॉर्मल pregnant वुमेन के अलावा जिनके बच्चे के गले में गर्भनाल होती है उनको ज़्यादा चेकअप के लिए बुलाया जाता है। एचएसजी नाम का एक टेस्ट किया जाता है जिसमें पता लगता है बेबी की हार्ट बीट एक मिनट में कितनी होनी चाहिए। अगर वो हेल्दी है, अगर वो हार्ट बीट बिल्कुल सामान्य रूप से चल रही है बेबी के गले में अम्बिलिकल कॉर्ड होने के बावजूद भी, तो सब कुछ सेफ है, कोई चिंता करने की ज़रूरत आपको नहीं है। लेकिन वो हार्ट बीट अगर कम होने लगे तब उस समय डॉक्टर एक डिसीज़न पे आ जाते हैं कि आपको ऑपरेशन करना पड़ सकता है या समय से पहले डिलीवरी करानी पड़ सकती है, क्योंकि जब बहुत टाइटली अम्बिलिकल कॉर्ड हो जाएगा तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि ब्रेन डैमेज होने का खतरा रहता है बच्चे को, तो इस चीज़ की बात की पूरी अच्छे से जांच पड़ताल डॉक्टर स्कैन करते हैं, एचएसजी टेस्ट के द्वारा समझने की कोशिश करते हैं। अब आते हैं उन क्वेश्चंस पे कि क्या इसमें नॉर्मल डिलीवरी हो जाएगी या फिर केवल केवल ऑपरेशन ही कराना पड़ेगा। तो देखिए, ये इस बात पे निर्भर करता है कि बच्चे की जो एम्बिलिकल कॉर्ड है उसका फंदा बहुत टाइट है या फिर लूज़ है।
अगर लूज़ है तो फिर नॉर्मल डिलीवरी हो जाती है, चाहे वो एक फंदा हो, दो हो, तीन हो, चार हो, ये मैटर नहीं करता है, क्योंकि उस वैसे कंडीशन में डॉक्टर चेक कर लेते हैं कि वो फंदा लूज़ है, नॉर्मल डिलीवरी हो जाएगी। लेकिन वो अगर फंदा एक ही हो और टाइट हो तो फिर नॉर्मल डिलीवरी नहीं होगी। ये आपके बच्चे के लिए काफ़ी ज़्यादा नुकसानदेह हो सकता है। क्या नुकसान पहुंचेगा वो पहले आपको मैंने बता दिया है। तो देखिए, इन सब पैरामीटर्स को ध्यान में रखते हुए डॉक्टर डिसीजन पे पहुंचते हैं और आपको भी डॉक्टर के ही डिसीजन को फॉलो करना चाहिए, क्योंकि बच्चा गर्भ में किस तरह से घूम रहा है, उसको क्या प्रॉब्लम हो रही है, ये डायग्नोस में ही पता लगता है, ये टेस्ट के द्वारा ही पता लगता है। अब कई बार महिलाएं ये सुन लेती हैं किसी से कि तुम ये वाला काम करो तो बच्चा गले से गर्भनाल निकाल लेगा, वो वाला काम करो तो ये सब कुछ ठीक हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होगा। किसी भी तरह से खुद से कोशिश नहीं करनी है कि बच्चा गले से गर्भनाल निकाल ले, क्योंकि ये बच्चे के हाथ में भी नहीं होता है। वो मूवमेंट करता है, एक्टिव रहता है तो फिर फंदा लग जाता है और वो अपने आप कई बार निकाल भी लेता है। आपकी डिलीवरी के एक्सपेक्टेड जो डेट डी डेट आपको दी गई है, ड्यू डेट, उस वक्त तक नहीं भी निकालता है, बहुत ज़्यादा वो टाइट नहीं है तो नॉर्मल डिलीवरी हो ही जाएगी। और आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, ये बहुत रिस्की हो सकता है आपके बच्चे के लिए। तो आप कुछ भी नहीं करना है, आपको आपको स्ट्रेस भी नहीं लेना है। बहुत मदर सोचती है मेरी गलती की वजह से ऐसा हो रहा है, तो आपकी गलती की वजह से ऐसा नहीं हो रहा है। बच्चा एक्टिव होता है, उसको अपना मन करता है खेलने कूदने का गर्भ के अंदर, क्योंकि उस वक्त तो वही उसकी पूरी दुनिया है। तो अपने मन के हिसाब से कुछ बच्चे काफ़ी एक्टिव होते हैं, खेलते रहते हैं, तो उस उसमें माँ को तो पता नहीं है ना कि बच्चा गर्भ के अंदर कर क्या रहा है। आप बस उसकी मूवमेंट पे ध्यान रखिए। जब आपको बता दिया गया है कि एम्बिलिकल कॉर्ड बच्चे के गले में है तो आपको मूवमेंट पे ज़्यादा फोकस्ड रहना है, क्योंकि डॉक्टर भी इस चीज़ को काफ़ी गंभीरता से लेते हैं। बच्चा मूवमेंट कर रहा है, इट मीन्स उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो बिल्कुल आपके गर्भ के अंदर सुरक्षित है। और वैसे तो डॉक्टर चेकअप वगैरह करते ही रहते हैं। हाँ, आप एक काम ज़रूर करें कि स्ट्रेस फ्री रहिए। तनाव अगर इस समय आपको होगा तो बच्चा भी गर्भ के अंदर जो है वो अच्छा फील नहीं करेगा, उसको घबराहट होगी, फिर और ज़्यादा मूवमेंट करेगा। अगर मान लीजिए एक दो उसने गले में नावल फंसा रखी है तो तीन चार भी फंसा सकता है घबराहट में आकर के। तो आपसे जुड़ा हुआ आपका बच्चा होता है, आपकी भावनाओं को समझता है, भली भांति आपकी आवाज़ को भी सुनने की क्षमता रखता है, इसलिए आप खुश रहेंगे, आपका बच्चा भी खुश रहेगा और सुरक्षित रहेगा। तो स्ट्रेस फ्री रहिए, आपके डॉक्टर हैं आपको अच्छे से गाइडेंस करने के लिए, गाइड करने के लिए, आपके लिए आप जो भी बेस्ट होगा वो डिसीजन लेने के लिए। इसके बारे में डॉक्टर से पूरा खोल करके भी बात करना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और पर्सनली मैं एक बात आपको यहाँ पे शेयर करती हूँ, मेरी भी फर्स्ट डॉटर के गले में एम्बिलिकल कॉर्ड का लूप लगा हुआ था, ये तीन राउंड था।
समय से पहले डिलीवरी कराना मेरा भी बहुत ज़रूरी था, क्योंकि बच्चे के गले का जो एम्बिलिकल कॉर्ड था वो थोड़ा टाइट था। तो मेरी बेटी अभी काफ़ी अच्छी है, बहुत हेल्दी है और काफ़ी बड़ी भी हो गई है, कोई प्रॉब्लम नहीं आया है। हाँ, सिजेरियन डिलीवरी के द्वारा मेरी डिलीवरी समय से पहले करा दी गई उसकी सेफ्टी के लिए। तो आई रियली होप कि सारे ही क्वेश्चंस को मैंने यहाँ पे फुलफिल किया है, आपको आंसर मिल गया है। फिर भी कोई डाउट हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन करिएगा। वीडियो आपको लगती है कि हेल्पफुल है सभी के लिए तो और भी pregnant महिला के पास इस वीडियो को शेयर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो पहली बार चैनल पे आए हैं, विजिट कर चुके हैं, तो मेक श्योर सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। ऐसी हेल्पफुल वीडियोस आगे भी आपको मिलती रहेंगी। तो अपना पूरा ध्यान रखिए, पूरा ख्याल रखिए। मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you so much.